Hello students of class two, कैसे हैं आप सभी? होप आप आप सभी बहुत अच्छे होंगे स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि आज हम लोग कंप्यूटर पढ़ेंगे और कंप्यूटर में हम लोग का भी रिवीजन वर्क चल रहा है, है ना? क्योंकि कंप्यूटर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। सो, इसमें आप लोगों को last week chapter one complete किया गया था। आज मैं आप लोगों को चैप्टर टू स्टार्ट करूँगी, जिसका फर्स्ट पार्ट मैं आप लोगों को आज एक्सप्लेन करूँगी एंड सेकंड पार्ट कल से कल करूँगी। Okay okay let's start. So हमारा आज का टॉपिक है chapter two, uses of computers. Means computer का हम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो, आप लोग को जैसा पता है कि कंप्यूटर का यूज़ इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए आता है और इसके अलावा भी हम बहुत सारी यूजेस कर सकते हैं, ठीक है। और कंप्यूटर को कोई भी ऑपरेट कर सकता है, कोई भी हैंडल कर सकता है, जिसको कि थोड़ी बहुत भी कंप्यूटर की नॉलेज होगी उसको, और करते करते प्रैक्टिस करते करते और अच्छे से आ जाता है। ओके, सो हम इसमें पढ़ेंगे कि हम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। लाइक होम्स, होम में हम कहाँ कहाँ और कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो होम में हम प्रोजेक्ट बनाने में यूज़ कर सकते हैं, अपनी इन्फॉर्मेशन को ढूंढने में और उसको स्टोर करने के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हमने कंप्यूटर पे जो भी वर्क किया है, अपना इम्पोर्टेंट वर्क हो या फिर स्कूल का वर्क हो, कुछ भी प्रोजेक्ट, उसे हम सेव कर सकते हैं, है ना। नेक्स्ट आता है स्कूल। स्कूल में ये बच्चों को पढ़ाने के लिए यूज़ होता है। इसके अलावा टीचर्स अपने भी पर्सनल यूज़ के लिए यूज़ करती हैं। जैसे अगर स्कूल का के रिपोर्ट कार्ड्स, नोटिस हैं, टाइम टेबल्स हैं, आप लोग के क्वेश्चन पेपर्स रहते हैं, है ना, वो सब कहाँ बनते हैं? वो सब इसी में बनते हैं। आप लोगों को कुछ पढ़ाने के लिए किसी पिक्चर और वीडियोस की हेल्प की ज़रूरत पड़ती है, उसके लिए कंप्यूटर का यूज़ किया जाता है स्कूल में, है ना स्टूडेंट्स। ओके, नेक्स्ट है हमारा शॉप्स। शॉप में हम कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं? बिल बनाने में। आप लोग सभी लोग परचेज़ करने जाते होंगे, शॉपिंग करने जाते होंगे अपने पेरेंट्स के साथ, तो देखते होंगे बिल बनाने के लिए हमें वेट करना होता है, तो वो बिल कहाँ से बनता है? कंप्यूटर से ही बनता है। उसके अलावा किस चीज़ का उस बिल में क्या क्या होता है कि हमने कौन सी चीज़ परचेज़ की, कितनी क्वांटिटी है उसकी, ये सब उसमें हम ईज़िली कंप्यूटर की हेल्प से स्टोर कर सकते हैं। सेकंड, थर्ड, फोर्थ है हमारा ऑफिसेज। ऑफिस में भी बहुत सारे यूजेस यूजेस हैं कंप्यूटर्स के, लाइक ईमेल सेंड करना, रिसीव करना, उसको रीड करना, लेटर्स, नोटिसेज, ये सबको राइट करने का काम, कैलकुलेशंस हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी अपने इस ऑफिस की इम्पोर्टेंट फाइल्स रहती हैं जिसको हम लोग वर्क रहते हैं, जिसको हम लोग फाइल में स्टोर करते हैं और कंप्यूटर में भी कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट आता है हमारा टॉपिक होटल्स। होटल्स में भी हम लोग का कंप्यूटर का बहुत यूज़ होता है। जैसे अगर कोई आए कोई भी कस्टमर होटल में आए, गेस्ट आए, उनको रूम लेना है तो रूम की बुकिंग करने के लिए, है ना, वो वो कि वो कोई भी गेस्ट कब आए हमारे होटल में, उन्होंने कौन, उनको कौन सी, कौन सा रूम दिया गया, वो कितने बजे आए, कितने दिन रहे, सब कुछ उसमें हम लोग स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। और होटल्स में बिल पे करने के लिए उसके लिए भी यूज़ होता है। हॉस्पिटल्स में भी बहुत सारे यूजेस हैं। हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स उसके डॉक्टर्स भी यूज़ करते हैं, जैसे पेशेंट की जो भी हमने रिपोर्ट करते हैं, आजकल टेस्ट होते हैं ना, उन टेस्ट को चेक करने के लिए कंप्यूटर का यूज़ होता है। जैसे कि एक्सरे देखो यहाँ पे दिखाया जा रहा है, एक्सरे देखते हैं, है ना। उसके अलावा मेडिसिन्स हैं, डिफरेंट टाइप के टेस्ट हैं, इन सब के लिए भी हॉस्पिटल में कंप्यूटर का यूज़ होता है, है ना स्टूडेंट्स। तो ये था, ये थे आप लोगों के आज का कि क्या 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 यूजेस होते हैं कंप्यूटर के। इसका फर्स्ट पार्ट आज बताया गया है और इसका सेकंड पार्ट आप लोगों को कल बताया जाएगा। Okay, okay, bye.